अफगानिस्तान को लेकर लोगों के मन में बहुत सवाल हैं, उन सवालों के जवाब कई तस्वीरों के साम-, जरिए सामने आ रहे हैं। एक जवाब जानने की कोशिश करते हैं पायलट देवी शरण जी से, जो Kandahar एयरपोर्ट पर गए थे IC-814 लेकर। सर, उसकी बहुत पुरानी और बुरी यादें देश में आज भी हैं, आज भी लोग याद करते हैं तो सिहर जाते हैं। IC-814 की जिस तरीके से वहां उतरा था, जिन परिस्थितियों में उतरा था, और अब जो विजुअल आ रहे हैं, जो वीडियो सामने आ रहे हैं, कुछ अफगानिस्तान में बदला हुआ दिखाई दे रहा है, नया Taliban की बात कर रहे हैं।
आ, कुछ भी बदला हुआ दिखाई नहीं दे रहा, वैसे के वैसे लोग जीपों पे, खुली जीपों पे घूम रहे हैं विद जो अपने उनके arms and ammunition, rocket launcher, guns and all, कुछ ज़्यादा बदला हुआ दिख नहीं रहा। वैसे ही उनकी जो वेशभूषा है, अब जैसे टर्बन लगाओ या जैसे सीवीज में वो घूमते हैं, तो वैसे ही दिख रहा है। मेरे को तो ऐसे लग रहा है कि जैसे हम 20 साल वापस चले गए हैं। फ़र्क इतना है सिर्फ कि जो आज एयरपोर्ट के ऊपर हज़ारों लोग निकलने की कोशिश कर रहे हैं, उस टाइम हम सिर्फ 200 लोग थे वहाँ से निकलने की कोशिश कर रहे थे। हमारे आसपास बिल्कुल सुनसान था। वो दूसरी बात थी कि हमारा जो जहाज़ था वो घिरा हुआ था उस टाइम ताल, तालिबानियों से, I mean कबालियों से। उस टाइम वो कबाली बोलते थे उनको, तो उनके साथ घिरा हुआ था। तो बस इतना ही फ़र्क है। बाकी अगर टीवी पे आज देखो तो ऐसा लग रहा है कि जैसे 20 साल पहले की ही तस्वीर है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं लग रहा।
सर, उस समय की अगर कुछ यादें हैं, क्योंकि वो ऐसी यादें सब भुलाना चाहेंगे, लेकिन आपके जहन में बिल्कुल वो छप गई होंगी, कुछ ऐसी बातें जो एकदम अभी भी आप याद करते हैं तो सिहर जाते होंगे, थोड़ा डर तो लगता होगा।
आ, ये चीज़ें तो कभी भूलती भी नहीं है लाइफ में, ये तो चलता ही रहता है। और आ, बाकी हमारे लिए तो as a pilot professional hazards होते हैं, ये आ जाते हैं कभी-कभी किसी की लाइफ में। तो वैसे ही मेरी लाइफ में आए जिसमें हमें 7 दिन वहाँ पर रहना पड़ा। तो यादें तो कुछ भी भूला नहीं है वहाँ पर, पर कुछ ऐसी हैं कि जो कि एक ऐसा थ्रेट था कि कभी किसी टाइम भी जान जा सकती है, अभी गई तो गई, अभी गई तो गई। जैसे नेगोशिएशन फेल होती थी तो लगता था कि आज मर जाएंगे, बट uh, किसी तरीके से uh, कुछ होता था बाद में फाइनल तो uh, मतलब आ जाता था खबर के नहीं अभी टाइम है। तो 7 दिन uh, हमने सिर्फ यही है कि भाई अभी मरे के मरे, अभी जिए के जिए, you know, ऐसे ही चलता था।
उस दौरान बहुत से लोगों की तबीयत भी खराब हुई होगी, क्या वो मुहैया करवाते थे, मेडिकल हेल्प देते थे, किसी तरह का उनका व्यवहार कैसा व्यवहार यात्रियों के साथ या आप लोगों के साथ रहता था?
नहीं, ऐसा कोई उनका व्यवहार नहीं था कि वो हमारी कोई किसी तरह की भी कोई हेल्प करें, क्योंकि मेरे को नहीं लगता कोई ऐसी फैसिलिटीज़ भी उस टाइम होंगी उनके पास। मेरे को तो एक इंस्टेंस याद है कि हमारे एक जो पैसेंजर था वो काफ़ी बीमार हो गया था, उसको हमने भेजा एयरक्राफ्ट के बाहर, तो वो शायद हॉस्पिटल में भी गया था वहाँ के Kandahar के, और कुछ घंटे बाद पता लगा कि वो वापस आ गया कि उसने चूज़ किया कि मैं एयरक्राफ्ट के अंदर रहना बेटर है बजाय इस हॉस्पिटल के अंदर। तो आप हिसाब लगा सकते हो कि वहाँ की कंडीशन क्या होगी उस टाइम।
सर, बड़ा एक काम था कि यात्रियों को भी संभाल के रखना है, क्योंकि असली जानकारियां तो आपके पास भी नहीं आ पा रही होंगी कि किस तरह पे बातचीत चल रही है, कैसे आगे बढ़ रही है। तो यात्रियों को भी संभाल के रखना, किस तरीके से संयम बना के रखना, ये सब बहुत दिक्कत रही होगी उस समय।
बहुत बड़ा काम था ये, क्योंकि हम as a crew member passengers और हाईजैकर्स के बिल्कुल बीच में खड़े रहते थे हर टाइम। और जो हमारा क्रू था, जो कैबिन क्रू था, वो बहुत ही बढ़िया, I would say, उन्होंने इतना अच्छा काम किया कि वो जब भी कभी आपस में आर्ग्यूमेंट होती थी बिटवीन पैसेंजर और इसके हाईजैकर्स के, तो इमीडिएटली क्रू बीच में आ जाता था। तो एक तरह का पैसिफाई कर देते थे कि प्लीज़ इसको मतलब ऐसे ही हैंडल करना पड़ेगा। तो सात दिन हम इसी काम में लगे रहे और किसी तरीके से कि ऐसी सिचुएशन नहीं आना देने चाहता थे कि ये अपने जो इनके पास पांच हैंड ग्रेनेड हैं उनके साथ हमारे जहाज़ को उड़ा दिया जाए और सारे पैसेंजर की मतलब कैजुअलिटी हो या कुछ ऐसा हो। तो उस चीज़ को बचाने के लिए हम लगे रहे सात दिन।
सर, अपने आप को संयमित भी रखना, क्योंकि आप पायलट थे, आपके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी, अपने क्रू मेंबर्स की भी, अपने यात्रियों की भी, अपने प्लेन की भी, अपने देश की भी, अपने मुल्क की भी। तो किस तरीके से उसको बचा के रखा? क्या आपके मन में भी कभी डर आया? क्योंकि जिस तरीके का उनका व्यवहार था उसमें तो कोई बदलाव उस समय तो साफ दिखाई दे रहा था कि Taliban क्या है।
कमर्शियल पायलट का काम होता है एक जहाज़ को ए टू बी उसको सेफ ले जाना विद मैक्सिमम सेफ्टी, और वो ही एक इस चीज़ की हमें ट्रेनिंग दी जाती है। और वो ही मैं बेसिकली करने की कोशिश कर रहा था कि मेरे पास अगर 190 पैसेंजर थे तो मैंने यही सोचा कि किसी तरीके से मेरा क्रू और मेरे पैसेंजर बिल्कुल सेफ रहें, इनको कुछ ना हो। बाकी तो काम सारा गवर्नमेंट का होता है, नेगोशिएशन ये वो, जब भी कभी ऐसा कोई हो जाता है, आ, किस तरीके की अगर ऐसी कोई हो जाता है कि आपका hijack हो गया समथिंग, तो ये सारा गवर्नमेंट नेगोशिएशन करती है। इनिशियली जो हम कुछ कर पाते हैं तो वो हम करते हैं, बट जितना उनके पास असला था, हैंड ग्रेनेड्स, रिवॉल्वर्स और बाकी कुछ, उसके सामने कोई भी आदमी मरना तो नहीं चाहता। कोई
सर, 20 साल पहले का जो Taliban था उसका आतंक पूरी दुनिया ने देखा था, तो आप लोगों के साथ किसी तरह की उन्होंने बदतमीजी या किस तरीके का व्यवहार आप लोगों के साथ किया जाता था? क्योंकि भाषाई भी दिक्कत थी कि आप लोग भाषा समझने में या उसमें भी दिक्कत आती होगी।
डायरेक्टली Taliban के जो वो कबालीज फोर्स थी उनके साथ हमारा कोई ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं होता था। एक दो बार जब मेरे को नीचे जाके जहाज़ के नीचे जाना पड़ा उनको कुछ बताने के लिए, तो उस टाइम उन लोगों की आंखों में हम पढ़ सकते थे, देख सकते थे कि ये अभी कुछ भी हुआ तो गोली मार देंगे। तो इतना है। बाकी हाईजैकर्स के साथ हमारा था कि वो तो दे मेंट बिजनेस के अगर कुछ नहीं होता तो उन्होंने मार मार ही देना था उन्होंने।
सर, ये भी सुना है कि आ, ये भी उस समय हम लोगों ने सब देखा था कि आपके शरीर पे भी अभी भी निशान है कुछ उस तरह उस समय के, तो वो अगर क्या जी
हाँ, वो नहीं नहीं वो थी, वो अब मिट गए हैं निशान, अब ज़्यादा नहीं है।
कहाँ पर आपके आपके साथ हुआ क्या था सर, वो उस घटना में हुआ क्या था? मैंने जो पढ़ा था कि गले पे कुछ वार किया गया था।
नहीं नहीं, वो बेसिकली चार मेरे पैसेंजर्स के इन्होंने गले काटे थे, जिसमें से एक की बाद में डेथ हो गई थी और तीन लोग बच गए थे, तीन थे या दो बच गए थे, तो उनको टाइमली थोड़ा उनको मरहम पट्टी मिल गई थी।
जी।
तो एक की शायद थोड़ा ज़्यादा नुकसान हो गया था, तो वो दुबई पहुंचने तक उनकी डेथ हो गई थी।
तो ये पूरा वाक्य जब इस बार सामने आया सर, तो क्या किस किस तरीके की यादें आपको लगा कि अब क्योंकि ये बात की जा रही कि ये नया Taliban है, ये लोकतांत्रिक Taliban है, ये बदला हुआ Taliban है, ये महिलाओं को बात कर रहा है कि हम वैसा नहीं करेंगे, बदले की कार्रवाई नहीं करेंगे, आपको लगता है क्योंकि आप उनके बीच में सात आठ दिन रह के आए थे कि आपको लगता है किसी तरह का कोई बदलाव दिखाई देगा?
ये तो फ्यूचर बताएगा, इसके बारे में आ, मेरा कमेंट करना ठीक नहीं होगा, क्योंकि उस टाइम जो उस टाइम उनका काइंड ऑफ नेचर थी, तो उससे तो लगता है कि वो कभी बदलने वाले नहीं है। पर जो आज वो बोल रहे हैं ये तो फ्यूचर बताएगा कि वो कैसा बिहेव करते हैं अपनी पब्लिक के साथ। पर बीस साल पहले का मेरे बहुत ही कड़वा एक्सपीरियंस रहा है।
सर लेकिन बोल जरूर रहे हैं वो, उनकी बोली में है कि हम नया Taliban है, लेकिन रोज उसी तरीके के दृश्य आ रहे हैं, कहीं पर गोली मारी जा रही है। पूर्व उनके सैनिक अधिकारी थे नजीबुल्लाह, उनका वीडियो बनाया उन्होंने हत्या करते हुए, महिलाओं के पोस्टर दीवारों से हटाए जा रहे हैं, लड़कियों पर कॉलेज स्कूल जाने में तमाम तरह की रोक अभी से आने लगी है, मीडिया हाउसेज में महिलाएं नहीं जा पा रही, तो लग तो रहा नहीं है कि कुछ नया Taliban है ये।
ये बड़ी दुखदाई न्यूज़ है सारी जो हम देख रहे हैं टीवी पे और बाकी पढ़ रहे हैं मीडिया के अंदर, और I hope कि वो ऐसा ना हो और सब ठीक हो। बीस साल बाद वो चेंज होने चाहिए, होना भी चाहिए, पर ये तो अब टाइम ही बताएगा, क्योंकि इसके बारे में मैं उनको जितना आप देख रहे हैं टीवी पे मैं भी उतना ही देख रहा हूँ। पर 20 साल का जो मेरा पहले का एक्सपीरियंस है, पहले 20 साल का, वो काफ़ी बेटर रहा है।
बस एक अंतिम सवाल सर, जब आप लोगों को लगा कि आप वहां से उड़ने वाले हैं आप Kandahar से, तब उस समय किस तरह की फीलिंग आई थी? और जो प्लेन के यात्री थे उनकी तो खुशी एकदम छिपी नहीं रही होगी जो सुरक्षित थे उस समय।
ये बिल्कुल सही बात है कि उस टाइम सब खुश थे, क्योंकि हम दूसरे जहाज़ में आए थे, वो तो जहाज़ वहीं छोड़ना पड़ा। पर उसके बाद डेफिनेटली जब कि जिस जिसको पता लगा है, जैसे हमें पता लगा, हमें तो खैर थोड़ा पहले पता लग गया था कि नेगोशिएशंस में हमें ये कुछ करना पड़ा, एक्सचेंज हो हुआ, सब कुछ हुआ, तो डेफिनेटली सारे पैसेंजर्स इतने ज़्यादा खुश भी नहीं थे, पर किसी के पास कोई चॉइस भी नहीं थी।
सर एक बस इसी में जोड़ते हुए, क्योंकि आपने जो बात कही उस नेगोशिएशन पर सर बाद में राजनीति भी हुई, कई लोगों ने कहा, जबकि उस समय कहा जाता है कि सबसे पहली प्राथमिकता जान बचाने वाली थी। नेगोशिएशंस पे जब यहाँ पर सवाल उठते देखे आपने देश में आने के बाद, कुछ अफसोस या कुछ लगा कि ऐसा नहीं होना चाहिए था?
नहीं, वो तो हर कोई भी इस तरीके का कोई भी ऐसा हादसा जब होता है तो उसमें पॉजिटिव नेगेटिव कमेंट आते रहते हैं। तो उसके लिए तो आप, क्योंकि हमारा जो देश है वो बिल्कुल एकदम ओपन है न्यूज़ के लिए, तो कोई ना कोई कोई कमेंट कर सकता है, तो उसमें तो मैं क्या बताऊं आपको।
लेकिन कोई और चारा आपको एज ए पायलट नहीं दिखाई देता था, वही एक रास्ता था उससे बाहर निकलने का, जिस तरह की स्थितियां बन गई थी।
एज ए चारा जो मेरे को लगता था कि मैं अपने कंट्री में जहाज़ को किसी तरीके से लैंड कर दूं और उसके बाद जो ग्राउंड फोर्सेस हैं वो मेरे जहाज़ को रोक लें, तो मेरे पास यही था, तो वो मैंने अमृतसर में किया किसी भी तरीके से, जबकि उनकी तरफ से कोई हाँ नहीं थी, पर मैंने जो भी हम कर पाए, हम एज ए क्रू मेंबर, हमारा सारा क्रू जो कॉकपिट में था, हमने किसी तरीके से उनको कन्विंस कर लिया कि हम अमृतसर में लैंड कर जाते हैं, और लैंड कर भी गए। 49 मिनट्स जहाज़ ग्राउंड पे भी रहा, पर उसके बाद कुछ नहीं हुआ। तो जबकि मैं बार बार एक ही बात को बार बार दोहरा रहा था इंग्लिश में, bring the bowser in front of the aircraft, मतलब बाउजर जो फ्यूल वाला होता है वो ट्रक होता है, अगर तुम जहाज के आगे लाके खड़ा कर दोगे ट्रक जहाज कहीं नहीं जा सकता। बट किसी ने नहीं सुनी उस टाइम, और फाइनली जब उन्होंने लोगों को मारना स्टार्ट कर दिया, then I had to take off from there.
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए, न्यूज़ 18 की तरफ से शुक्रिया। कैमरामैन सुनील सागर के साथ विक्रांत यादव, न्यूज़ 18।